प्रेंड आज देखिए इन दो कलर से हम हाफ वेवी स्वाटर बनाएंगे तो यह मैंने बेज कलर लगा है और इसका हम डिजाइन बनाएंगे तो देखिए इस पे मैंने 107 फंदे डालके एक, दो, तीन, चार धरियां इसके उल्टी उल्टी बनाई और उल्टी स्लाई यहां तक बना ली अब यहां से हम डिजाइन डालना स्टार्ट करेंगे तो पहले 8 फंदे हम इस साइड बटन पट्टी के लिए रखेंगे 8 फंदे ह हम स्लिप करेंगे और फिर डिजाइन डालेंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अब धागा पीछे करेंगे और यहां से हम रेड कलर जैंट करेंगे जैसे भी आपको जैंट करना आता है अब ऐसे इसको अगले फंदे हम सीधे बनाएंगे यही हमने उल्टे बनाए अगले हम सीधे बनाए तो पूरी स्लिप हम लास्ट के 8 फंदों तक को सीधा बना देंगे कुछ भी ने करना है सबी फंदों को सीधा बनाए ऐसे यहां से हमारा है डिजाइन बनेगा 12 के मल्टिपल से हम फंदे लेंगे और एक फंदा हम कम लेंगे लास्ट में प्लास्ट में हम 11 फंदे कॉंट करेंगे जो हमारा लास्ट का डीजाईन होगा तो 12 के मल्टिपल से फंदे लेके फ्लास्ट के एक फंदा कम करेंगे तो हमारा डीजाईन आ जाता है तो पूरी श्लाइ में बना लेते हूं अब देखें फ्रेंट यहाँ पे हम दूसरा गोला लेंगे और इससे यह आठ फंदे हम उल्टे उल्टे बनाएंगे तो धागा ऐसे फपड़ेंगे चाहे आप बांध भी सकते हैं इस दूसरे धागे से और इन फंदों को हम उल्टा बना रहेंगे तोनों साइड हमारी बटन पट्टी आएगी एक ही साथ बनता है उपर जाके हमने फिर फंदे डिवाइड करके फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट बनाने तो अब मैं यहाँ पे बटन होल बनाऊंगी तो देखिए ध्यान से पहले हम दो तीन चार फंदे बना लेंगे फिर जाली बनाएगे और दो का एक करते एगे और अगले दो फंदे आएसं तो यहाँ पे हमारा बटन होल बन गया अब ऐसे क्रोस कराइंगे यहाँ पे अब हमने रेड करलर से डिजाइन बनाना है तो ध्यान से देखिए धागा पीछे करेंगे और इस फंदे को पहले सीधा बनाएंगे अब देखिए सीधा बनाने के बाद साथ फंदों को दो बाद धागा पेटेंगे ऐसे दो तीन चार पांच छे और इसाथ अब पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे दो तीन चार पांच इस साइड को सीधी साइड को हमारे उल्टा बनके आएगा और उल्टी साइड से हम इनको सीधा बना रहेंगे तो इस तरह से साथ फंदों पे हम दो बाद धागा पेटेंगे तीन, चार, पांच, शे, साथ, अब पांच फंदे हम सिंगल बनाएं, एक, तो, तीन, चार, पांच, तो पूरी स्लाइब में बना लेते हूं, फिर यहां लास्ट में दिखाते हूं आपको, गस ऐसे बनाना है नहीं, अब देखे फ्रेंड, लास्ट में पहुंच गे हम, तो साथ फंदों पे हम दागाल पेटेंगे दो तेन चार पांच छे और यह साथ और लास्ट का फंदा एक ऐसे ही सिंपल बना देंगे धागा इस साइड को करेंगे अब यहां पर हमने क्रॉस कराना थागा ऐसे इस साइड को और इस साइड को फिर इसको बनाना है नहीं तो यहां पर फिर छेद पड़ जाएगा वह अच्छा नहीं लगेगा अब देखिए इन आठ फंदों को हम पहले उल्टा बनाएंगे दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ धागा पीछे करा और यह जो हमारा फंदा है इसको क्रॉस करके हमने ऐसे सीधा बना लेएंगे फिर धागा आगे करके साथ फंदे कोनने हैं दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ अब इन साथ फंदों के हमने साथ फंदे बना देने हैं ऐसे पकड़ेंगे अब देखें, एक, फिर दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, साथ अब धागा पीछे करेंगे एक पांच फंदे हम सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच अब धागा आगे करके एक साथ फंदे फिर खोलेंगे बस पूरी सलाई में हमने ऐसे ही बनाते जाना है इनको साथ फंदों पे, साथ फंदे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, साथ धागा पीछे करके इनको, दो, तीन, चार, पांच तो एक पूरी सलाई में बना लेते हूं, फिर आपको यहां लास्ट में फिर दिखाते हूं अब देखे फ्रैंट यहां लास्ट में वी एक फ्लावर बन गया, अब धागा पीछे करके इस फंद को हम सीधा बना देंगे अब यहां से हम फिर से धागा ऐसे क्रोस करेंगे और धागा आगे करके इन आठ फंदों को उल्टा बनाएंगे रहला, लास्ट का फंदा सीधा अब उल्टी स्लाईद देखे यह जो हमारे आठ फंदे हैं इनको हम उल्टा बनाएंगे दोनों साइड इन आठ खंदों को हम उल्टा बनाएंगे अब यहाँ पे हम फिर से धागा ऐसे क्रोस करेंगे और इसको ऐसे पीछे और इन खंदों को हम सीधा बनाएंगे यहाँ से उल्टी साइड से सीधा बनाएंगे और पूरी स्लाई सीधी बना देंगे और इसके बाद फिर येलो कलर से चार स्लाईया सीधी उल्टी सीधी उल्टी बनाएंगे जैसे हमने गैप के लिए यहां दो दे रखे हैं वैसे हम चार स्लाईया एक सीधी उल्टी सीधी उल्टी बनाएंगे और चार सलाइं बनाने के बाद फिर से यही डिजाइन बनाएंगे तो यह मैं आपको दिखाती हूँ आगे कैसे बनके आए है पूरी सलाइ में बना लेती हूँ पहले अब देखें फ्रेंट पूरा डिजाइन कमपलेट हो गया है अब हम यलो कलर से 4 स्लाइए बनाएंगे तो पहले इन 8 संदों को हम उल्टा बनाएंगे धागा आगे करके 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 धागा पीछे करा इनको अब हम सीधा बनाएंगे यह स्लाइए सीधी अगली पूरी उल्टी उसके बाद सीधी फिर उल्टी फिर उसके बाद एक बार फिर दिखाऊंगी मैं आए आपको यह डिजाइन डालना तो आगली बार हमने कैसे डिजाइन डालना है उन्हें आपको आगे दिखाते हूं अगली बार हमने यहां पर डिजाइन डालना है अब की बार हमने यहां डाला अगली बार यहां जो हमारे पांच-पांच फंदे गैप के हैं वहां वहां हम डिजाइन डालेंगे तो यह चार सलाइएं मैं ऐसे ही बना लेती हूं सीधी उल्टी सीधी उल्टी अब देखे फ्रेंड एक डिजाइन हमारा बनके कम्पलीट हो गया है आप दूसरा डिजाइन बनाएंगे हम तो इस वाले गैप में बनाएंगे तो देखे कैसे बनाएंगे कैसे सुरू करेंगे पहले यह जो आठ फंदे हैं यह हम उल्टे बना लेते हैं तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ अब धागा पीछे करके पूरी स्लाई हम सीधी बनाएंगे रेड से धागा ऐसे क्रोस कराएंगे और रेड से पूरी स्लाई हम सीधी बना लेते हैं और लास्ट के आठ फंदे फिर हम येलो से बनाएंगे तो ये पूरी स्लाई में बना लेते हूँ अब उल्टी स्लाई पे आज़े ये फ्रेंड अब इन आठ फंदों को पहले हम उल्टा बना लेते हैं धागा ऐसे क्रॉस करेंगे और इसको ऐसे पीछे को अब देखिए पहले साथ फंदे हम ऐसे सीधे बना लेंगे चार पांच छे साथ साथ फंदे इधर सीधे बनाएंगे साथ ही इधर सीधे बनाएंगे और बीच के साथ फंदों पे दो बात हागा लपिटेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और अगले पांच फंदे हम सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसे हमने साथ फंदे यहां बनाने हैं सीधे, साथ यह दूछरे साइए फिर साथ पे हमने दो बार धागा लपेटने हैं अगर ऐसा नहीं करोगी तो डिजाइन आगे पीछे आएगा फिर सेम हमने ऐसा ही बनाना एक दो तीन चार पांच और इस पे दो बार हमने धागा लपेटा दो तीन चार पांच छे साथ और पांच फंदे सीधे तो इस तरीके से हम इसको बनाते जाएंगे तो देखिए अब यहाँ पे हमारा एक डिजाइन बनके आएगा यहाँ और उसके बाद फिर से हमने वैसे ही एक फंदा हमने अल्टा बनाना है फिर शाथ खंदो पर लिजाइन बनाना अगली सलाइप जो अगला डिजाइन बनाएगे हम तो ऐसे हम इन डिजाइनों को बनाते जाएए तो इस उन्दर सार डिजाइन हमारा completely होता जाएगा तो ऐसे ही बना लिजी आपे फिर मैं आगे का दिखाऊंगे आपको इससे आगे हमने किस तरीके से बनाना ही है अब देखिए फ्रेंड यहां तक बना लिए मैंने पूरा पला देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आड़ नौ दस ग्यारा बारा डिजाइन बनाए है अब देखिए अब इन फंदों को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास हैं एक सो उन्चास फंदे हैं एक सो साथ फंदे हैं सोरी एक सो साथ फंदे हैं एक सो नौ हैं साइद यादे मेरी है तो अब तीस फंदे हम इस साइड रखेंगे तीस इस साइड और बीच के फंदों को हम बैक पार्ट पे हैं तो देखिए तीस फंदे हम कैस दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, दागा पीछे करा, इसको फ्रॉस करेंगे, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, अंदरा, सोला, तो यह तीस बना लेते हुए, अब देखिए फ्रैंट, तीस फंदे बना लिए, तीस ही हमें इस साथ बनाएंगे, और बीच में हम फोर्टी नाइन फंदे बनाएंगे, यह जो बीच बाले हमारे बैक पार्ट के ब बनाएंगे, तो तीन हिस्से कर लिए हमने इसके, डिवाइड कर लिए इसको, तीस फंदे ए, फ्रंट पार्ट के लिए, बैक पार्ट के लिए, फोर्टी नाइन, और फिर फ्रंट पार्ट के लिए हमने, तीस फंदे, अब यहीं से हम इसको पलट देंगे, अब यहां से हम एक ही side बनाएंगे अब ये वाली side क्योंकि ये हम पाद में बनाएंगे अब तो पहले देखिए पहला फंद हमें ऐसे slip करा धागा पीछे करा पांच फंदे हम ये इसके मुंदे के लिए रखेंगे दो-ती-इन-चार-बांच अब धागा आगे करके ऐसे तीन फंदे का एक कर देंगे यहाँ पर और पूरी सलाई अब उल्टी बना देंगे इसके बाद सीधी सलाई फिर पूरी सीधी बना करें यहाँ पर फिर दिखाते हूं कैसे हमने फंदे कम करने यह जो हमने तीन का एक करा इसको ऐसे सीधा बना लिया अब धागा आगे करके यह 5 फंदे हम उल्टे बनाएंगे जो मुंडे के लिए हैं एक दो तीन चार अब धागा पीछे करके पांचवा सीधा यहाँ पर हमने जैसे 6 फंदे हम कम करते हैं 3 दो एक वैसे ही करेंगे के पहले हमने तीन का एक करा अब हम यह दो का एक करएंगे हर एक बार अब दो का एक करेंगे जब तक हमारे पास डीनके can खाने मैं यक तरव City exactly दीन चाहरर इन पांच फंदों को हम ऐसे ही बनाएंगे और बनाएंगे हम सीधी स्लाइब तो यह मैं बना लेती हूं सीधी स्लाइब दिखाते हूं अब सीधी स्लाइब पे आगे हम पहले हम 8 फंदे ऐसे बना लेंगे दो तीन चार पांच छे साथ और आठ अब दागा बीचे करके जो हमारा यह डिजाइन यहां पे चला हुआ है वही बनाएंगे एक फंदा हम पहले सीधा बनाएंगे साथ फंदों पे ऐसे रिपेटिंग है एक दो तीन चार पांच छे साथ और पांच फंदे फिर सीधे एक दो तीन चार पांच अब यही डिजाइन आएगा यहां पे अब जो धागा यहां पे दूसरा गोला हमारा तो यहां से कट करके हम इसको यहां पे जोड़ेंगे तो मैं दिखाती हूँ अब यह जो सीधा फंदा है जो हम बैक पार्ट स दो का एक कर रहे हैं उसको हम यहां पे सीधा बनाएंगे इस कलर से अब धागा आगे करके इन फंदों को पुल्टा बना देंगे अब हमारे दोनों साइड यलो के गोले लगे हैं अब यहां पे हमारे दो बार फंदे कम होगे तो तीन फंदे हमारे कम होगे अब चौता फं एक करेंगे इस वाले से ऐसे और ऐसे क्रॉस करके अब रेड से हम जो हमारा डिजाइन चला हुआ है उसको वैसे ही बना देंगे एक दो तीन पांट छे साथ सौरी फ्रेंड ही हमने उल्टी सलाई बनाने थी यहां पर दागा पीछे की साइड को करके देखिए ऐसे अब दागा आगे करेंगे दो तीन चार पांच छे और साथ वैसे अब दागा पीछे करके इसको फिर उल्टा बना देगे अब आठ फंदे हम उल्टे बना देंगे दागा आगे करेंगे अब जो हमारा डिजाइन चला हुआ है वैसे हम इसको बना देंगे तो यहां पे एक दो तीन फंदे कम होगे पांच फंदे हम कम करेंगे उसके बाद फिर मैं आगे दिखाओंगे आपको इसमेल इसलाई को हम सीधा बनाएंगे अब यहां पे फिर क्रॉस करके हम यह बला फंदे हम सीधा ही बनाएंगे आफने दागह आगे करेंगे और इन फंदों कोल्ट को बनाएंगे ए एक फंदधा कम करेंगे तो चार फंदे अमारे यहां पे कम हो जाएंगे कि पांच अब यहां पे इन दो का एक कर देंगे अब ऐसे क्रोस करेंगे दागा पीछे करके इन फंदों को हूँ उल्टी स्लाई पे सीधा बनाएंगे दो प्रकार से मैंने आपको एक डिजाइन डालना बता दिया उल्टी स्लाई से भी और सीधी से भी आपको जैसे इजी लगे आप ऐसे डाल सकते हैं अब इसके बाद फिर हम साथ में गले की घटाई भी करेंगे और गला भी साथ साथ में बनाएंगे यह वाली पट्टी जो हमारी चली वी है इसको ऐसे ही बनाते जाएंगे तो हमारे चार फंदे कम होए अब इस वाली स्लाई में हम फिर से फंदा कम करेंगे देखिए इसको फ्रोज करेंगे अब और अब सभी फंदों को सीधा बना देंगे इसके बाद फिर मैं आपको गले की गटाई करना बताते हूं तो देखिए धागा पीछे करके सीधा बना है अब हम यहां से एक पंदा और कम करेंगे फिर हमारे यह मुंडे की कटिंग कम प्लेट हो गई एक दो तीन चार पांच और फिर दो का एक अब हमारे छे फंदे यहां पर कम होगे अब हमने कोई फंदा कम नहीं करना है तो यह पूरी स्लाई में बना लेते हूं फिर सीधी पर दिखाते हूं अब देखिए फ्रैंट दागा आगे करके इन फंदों को हम उल्टा ही बनाएंगे अभी एक डिजाइन हम बना लेंगे इसके बाद हम गले की घटाई करेंगे तो दोस लाई हैं तो एक ए बना रहे हूं ने एक इसके बाद उल्टी बनाऊंगी जल्लो से अब हम कोई फंदा नहीं घटाईंगे उसके बाद एक रेड का डिजाइन और बना लेंगे और उसके बाद फिर मैं आपको गले की गोल गला बनाएंगे हम साथ साथ में जैसे हम यहां पे गला भी साथ साथ में ही बनाएंगे तो यह मैं बना लेते हूं एक डिजाइन और फिर दिखाते हूं इस देखे फ्रेंड हमने कंप्लीट कर लिया यहां पे डिजाइन नहीं बन सकता था क्योंकि फंदे कम है अब देखे अब हमने बीच के फंदे सभी घटाने है और यह और यह दोनों ही यहां पे छोड़ने है आठे और पांचे चौदा फंदे तो अब देखे कैसे गटाएंगे हम धागा आगे करेंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ यहां से हमने गले की कटिंग स्टार्ट करने हैं तो ऐसे क्रॉस करके हमने पहले यहां पे तीन फंदे का एक कर देना है क्यूंकि यहां पे हमें निसानी लग जाएगी कि हमने फंदे यहां से कम करे थे अब हमने पूरी सलाई यलो से बना देनी है अगली बार फिर यहीं पे फंदे कम करना बताती हूं मैं आपको अब देखिए अब यह फंदे हम उल्टे बनाएंगे इसके बाद उल्टी सलाई हम पूरी उल्टी बनाएंगे अगली सीधी पे फिर दिखाती हूं मैं अब आठ फंदे पहले उल्टे बना लेते हैं दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब धागा पीछे करके ऐसे पल्टेंगे और दो का एक कर देंगे पहले तीन का करा फिर दो का अब उल्टी सलाई पूरी उल्टी बनाएंगे शिर्फ इनी फंदों को अब हमने कम करते जाना है यह आप इसे बनाएंगे इसे हम इन फंदों को यहां पर कम करते जाएंगे उल्टी सलाई यहां सभी उल्टी बनाते जाएंगे और सीधी पर यहां पर फंदे कम करेंगे अब एक वार फिर से देख लिजी आठ फंदे बना लेते हैं पहले दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब धागा पीछे करके इस फंदे को ऐसे पल्टेंगे क्योंकि अब हमने रेड से यहां पर बनाना है तो यह बीच के फंदे हम रेड से बनाएंगे जब तक हमारे पास फंदे सारे कमने हो जाते सभी फंदे आप ऐसे ही कम कर लेजिए फिर आगे का दिखाते हुआ अब देखे फ्रेंड यह हमारे बीच के दो फंदे सीधे बचे और आठ है और पांच है अब देखे इन बीच के सीधे फंदों को भी अमने उल्टा बना देना है ऐसे तीन चार पांच छे साथ आठ अब यह जो दो हैं हमारे इन दो को भी हम उल्टा बना देंगे अब ही हमारी पहली धारी बन गई यहां पे उल्टी-उल्टी तो आठ धारी हम यहां पे उल्टी-उल्टी बनाएंगे दोनों साइट से 16 लाइएं बस इनी फंदों को अब हमने उल्टा उल्टा बनाना है यह हमारे पास फंदे बचे तो यह मैं बना लेती हूं दोनों साइट से अब कोई भी फंदानी हमने ना बढ़ाना ना घटाना बस उल्टे उल्टे बनाते जाना है इनको तेरा फंदों को ऐसे ही तो यह आठ धारियां मैं बना लेती हूँ फिर आगे दिखाते हूँ आपको इसके साथ ही हमारी यह दूसरी धारी बनने स्टार्ट हो गई दो धारियां और सेम ऐसे हमने यह तीस फंदे बनाए वैसे हम दूसरे पार्ट पे भी ऐसे ही इन तीस फंदों को सेम ऐसे ही बनाएंगे उसके बाद फिर मैं आपको बैक पार्ट बनाना बताऊंगी बैक हमने किस तरीके से बनाने है तो फ्रंट पार्ट जैसे यह बनाया वैसे आप इसकोने वाले 30 फंदों को बना लीजिए फिर आगे का दिखाऊंगी मैं आपको यह बीच वाला तो यहां से फिर हमने जैसे हमारी 8 धारियां कंप्लेट हो जाएगी एक दो हो गई फिर हमने इन फंदों को पीन पे उतार लेना है 8 धारियां बनाने के बाद और उस बैक पार बैक पार पी एल लों साइड हमने यलो कर लगाया थीन डीजाइन बनाए हैं देखिए यहां से हमने धागा जोइंट करा इस वाले कलर से और फिर यलो से चार्ज लाई बनाई वैसे ही 3 फंदों का एक यहां करा फिर 1-1 हम ऐसे छे फंदे यहां कम करें चे यहां पर और यहां से लेके यहां तक छे छे फंदे कम करें वाकि हमने ऐसे ही बनाया इतना है एक दो तीन डिजाएं इसके बाद दो स्लाइएं हमने ऐसे बना ली थी उसके बाद एक दो तीन और चौथी तीन धारियां बनाने के बाद इस लाई हम यहां तक बनाके लाए हैं अब देखे 14 फंदे हम इस साइड छोड़ेंगे चौदा इस साइड अब बीच के 9 फंदों को हम बंद करेंगे तो ध्यान से देखे कैसे करेंगे और दोनों पार्ट पराबर बनाएंगे हम बैक भी और फ्रांट भी पहले 14 फंदे बना ले 12 13 14 अब धागा पीछे करके यह हम उपर से ऐसे उतार देंगे तो यहां से हम फंदे बंद करना स्टार्ट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और नो फंदे हमने बंद कर दिये तीन, तीन, छे, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, और एक, चौदा अब धागा आगे करके अब इन ही चौदा फंदों को हम उपर तक बनाएंगे थोड़ा सा मैं एक धारियां आपको कॉंट करा देते हूं फ्रंट पार्ट की भी और बैक पार्ट की भी हमने एक ब्राबर धारियां बनानी है तो देखिए यहां से कॉंट करेंगे हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंद्रा, सोला, सतरा, ठारा, उन्निस, बीस, इक्किस, बाईस, तेरा, चौदिस, पत्रिस, यहां से उपर, जहां तक हमने फंदे घटाए, यहां से उपर हमने दस धारियां बनाई है, उल्टी, उल्टी, 26 धारियां है, तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आर, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, तामरा, सोला होगी, तो यह भी ह चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, और देखिए, बीच के फंदे हमने ऐसे कम कर दिया, इतने से, अब इनको मैं बना लेते हूँ, 26 धारियां फिर दिखाते हूँ, आपको, अब देखिए, फ्रेंट, 26 धारियां बना ली, मैंने यह टोटल यहां से यहां तक, अब यह वाला पार्ट हम खोल के, ऐसे रखेंगे इसको, तो यह मैं सलाई पे ले लेते हूँ, सभी फंदे, 14 फंदों को हम पीन से उतार लेंगे, जिस तरीके से हमने एक साइड का बनाया, वैसे हम 26 धारियां दूसरी साइड भी बना देंगे, और ऐसे ही मुंडों को जॉइंट करेंगे, तो यह मैं आपको दिखाती हूँ, कैसे जॉइंट करेंगे हम, यह देखे, इस साइड का मुंडा ही हम इसके साथ जोड़ेंगे, और इस साइड का इसके साथ, तो अब देखे, सीधी साइड हमने दोनों साइड अंदर कर दिया है, यह देखे, ऐसे, इसको इसके उपर ऐसे रखेंगे, और दो-दो फंदे का एक एक करते जाएंगे, दोनों सलाहियों से एक एक फंदा लेंगे, देखे, दो-का एक करा, फिर अगले वाला दो-का एक करा, और पिछले वाला इसके उपर से उतार देंगे, यह दागे बच्चे हों, इनको हम क्रोसे से अंदर के साइड को अच्छे से जोइंट करेंगे, ताकि यह निकले ना बाहर को, बस इसी तरीके से हमने सभी फंदे बंद करते हैं, पीछे वाला फंदा हमने इसके उपर से उतारते जाना है, तब ही हमारे फंदे बंद होंगे, अब यहां से हम धागा काटके फिर दूसरी साइड इसको जोड़ेंगे, और वैसे ही 26 धारियां बनाएंगे, पूरी धारियां 26 हैं टोटल, अगर इससे बड़े बच्चे का बनाना है आपने तो चार धारियों और बढा लिजिए, तो बड़े बच्चे का बन जाएगा फिर, अब यहां से हम थोड़ा साथ हागा यहां से काट देंगे, और इसके अंदर से ऐसे निकार देंगे, और इन धागों को में कुरोशी से फिर, अंदर की साइड जाइट करेंगे, ऐसे बन के आएगा, एक साइड का हमने ऐसे जाइट कर दिया, अब दूसरे साइड का हम बना देंगे, तो उसको भी ऐसे ही यहां पे जाइट करेंगे, तो इस तरीके से हमारी स्वैटर की सेफ बन के आएगी फिर, तो यह भी मैं बना लेती हूँ, यह वाली साइड फिर आप दिखाती हूँ आपको, अब देखिए फ्रैंड इस साइड के भी हमारे 26 दारियां कंप्लीट हो गई, यह 26 ही, तो देखिए यह सीदी साइड है हमारी और यह उल्टी है, तो ऐसे रखेंगे हम इनको और सभी फंदो को फिर से बन का देंगे, जैसे हमने एक साइड का बन करेंगे, वैसे हम दूसरी साइड भी बन कर देंगे, और इसके साथ ही हमारी इस वाटर कंप्लीट होती है, और बटन लगा के फिर हम इसको कंप्लीट कर देंगे, और साइड कर दा लगा के ge वैंपना लगा हुँता जगा कॉम इसोचित लगा वपा कर देंगे, वैरी इसे वाटर कर दो नार मैंवे ढ containing बन का दूसरी म दम भी इसमियूंयाנ्षाम इसबगी कर दोूसरी जेरा मैं और देखिए अब लास्ट का फंदा भी हम ऐसे ही बंद करतेंगे और यहां से धागा काटके इसके अंदर से निकाल के इसको जोइंट करेंगे यहां पर ऐसे और इस ही वाला है इन दोनों को ऐसे फिर क्रोशिय से अंदर के साइड हम बंद कर देंगे अच्छे से पोल्ड करके और यहां पर अभी बटन लगाने है हमने तो आप इसको बेबी इनर या बेबी हाफ स्वेटर जो आपकी इच्छा हो आप ऐसा इसको बोल सकते हैं और यहां पर बटन लगाने के बाद इस तरीके से इसकी सेप आएगी भी सेप तो एक बार फ्रेंड जरूर ट्राइ किजिएगा इसको एक साथ बिना जोड किये यह बहुत ही शुंदर इसकी लेंध थोड़ मैंने लंबी रखिये बड़े बच्चे को भी आ जाएगी ज्या ज्यादा सर्दी होए तो अंदर से पैना देंगे और ज्यादा उसके बाद थोड़ी गर्मी आ जाती है तो हम इसको बाहर से भी पना सकते हैं तो एक बाद जरूर ट्राइ किजिएगा फ्रेंड तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लोगी तो लाइक करना शेयर करना